नमस्कार दोस्त दिल्ली के मास्चर प्लान दोहजार एक्तालिस को अधिसूचना के लिए केंद्र सरकार के मंत्री समू यानी जी ओएम की मंजूरी मिलने का इंतजार है ऐसे अब पहली बार होने जा रहा है जब देश के रारधानी के आगामी 20 साल के विकास की रूप रेखा की जी ओएम भी समीख शकर रहेगा इस से जी ओएम में गुरह मंत्री अमत्शा, वित्य मंत्री निर्मलासी तरमन और आवास एवं शेहरी विकास मंत्री हर्दी पुरी सहित कई अन्य मंत्री भी शामल रहेगे मास्टर प्लान 2041 के अधिसूचना में समय भी इसलिए लग रहा है क्योंकि जी ओएम की बैठक के लिए कोई तारीख तै नहीं हो पा रही उमीद जद आई जा रही है कि जल्दी ही जी ओएम की बैठक में ये प्लान रख दिया जाएगा गरतलब है कि LGV के सक्सेना ने मार्च की शिरुवात में ही इसके ड्राफ्ट को मंजूरी दे दी थी इसके बाद अप्रेल के मध्य में इसे अधिसूचना के लिए केंद्री आवास और शेहरी विकास मंत्राले को भेज दिया गया प्लान में पर्यावरन अनुकूल विकास, लैंड, पूलिंग, विरासत संग्रक्षन और यमुना काया कल्प जैसे अभिनव हस्तक्षेपों पर जोड दिया गया है आवास और शेहरी कार्य मंत्राले इसे कैबिनेट की बैठक में पेश करेगा और वहां मुहर लगनी के बाद ही इसे लागू किया जाएगा हाला कि मास्टर प्लान का 80 फीजदी हिस्सा ऐसा होता है जो पहले से ही तयार है 20 फीजदी हिस्से में ही मुख्य तोर पर रदो बदल होता है या फिर नए प्रावधान जोड़े जाते हैं लेकिन इस बार के मास्टर प्लान के ड्राफ्ट में एक ऐसे प्रावधान को हटाया गया है जिसका दिल्ली पर दूरगामी असर पड़ सकता है ये बदलाव है लोकल एरिया प्लानिंग का अब तक मास्टर प्लान में लोकल एरिया प्लानिंग का प्रावधान होता रहा है इससे लोकल सर पर प्लानिंग करने या जरुरत के मताबक बदलाव करने में आसानी होती है दिल्ली में लोकल एरिया प्लानिंग का पैमाना वाड स्तर का होता है जो सरहा से पहले दिल्ली में नगर निगम के 272 वाड थे लगभग हर वाड यानि 50 से 70 हजार के आबादी के एरिया के स्तर पर प्लानिंग का प्राभधान होता रहा है बताते चले मास्टर प्लान 2021 शहर के भावे विकास को लिर्देशित करने के लिए एक रणीतिक और सक्षम धाचा है जो पिछली योजनाओं के क्रियानवेन से सीखे गए सबक पर आधारित है साथ ही कई पर योजनाओं के क्रियानवेन को लेकर देश भर से सीखने पर आधारित है ड्राफ्ट को दस अध्यायों वाले दो खंडों में विभाजित किया गया है अब देखना होगा कि केंद्री सरकार की तरफ से इसे मन्जूरी मिलती है या पर नहीं देश और दुम्या की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें क्लेक इंडिया